अलो फ्रेंड्स मैंने रुख्मा अगरवाल रागग कलर स्पेज की साहीर सोई मैं आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपके लिए लाइन हो एक स्नेक्स जो जड़ पर तेयार हो जाता है जिसका नाम है मसाला पापर चांड और फटा फट बन जाती है और दो तिन तरीके से मैं बताऊंगी कि किस तरह से आप लाइक करें उसी तरह से बना है चांड के लिए हमें क्या क्या चीजों की जरुद्पूगी सामेगरी वो मैं आपको बता रही हूँ यह मैंने दो पापर लिए है यह आप मूम दालकी और अदलके यह दोनों मिक्स दालकी भी ले सकते हैं मिक्स नमकीन लिए है कोई भी नमकीन ले सकते हैं यह आलू भुजिया ली है मैंने यह कटा हुआ सेव है कता हुआ प्यास यह त्माटर है जिर्वे लिए और थे रोष्ट किए हुए मैंने यह रोष्ट्टे, इनारदाना धनिया, थोड़ा अप्ल गारनिशिंग के लिए येँ मीठी इमली की चλαनी है, खटी मीठी चलनी है, और ये और मीठा फैता हुआ थायए, व्लिण भुणा जीरा है और थोड़ी सी कटी भुई हरी मिढ़ी है, बीनी बूडा से जह利न लिया है यह कटा हुआ बारिक पनीर है उगली हुए आलू है कटे हुए और यह कट्व कस्तिया हुआ थोड़ा सा पनीर है चलिए अब हम आपको बताते हैं कि पापड मसाला चान कैसे बनेगी एक पे मैंने तबा गरम करने लगती है सिंगेस पे और एक पे मैंने ओईल गरम होने रगत के काट सकते हैं अब मैं इसको कपड़े से तबाते हुए शेखना है क्योंकि नहीं तो यह किनारे इसके उठ जाएंगे दोनों चीजों को आप एक साथ नहीं करें बनवाई बन भी कर सकते हैं इसको आप कल्छी की साहता से इस तरह से भी दबाते कर सकते हैं लेकिन मैं इसक देखरे कापड़ निना है क्योंकि कपरा है चुपक जाएगा यह पर्म सिख नहीं पापड़ के पोड़ी के रहे होनेदे चाहिए देखिए दो यह कौन तयार है मेरे अब मैस पाखट को डीप इस तरह से कोल करती होदुगी और फिर फलिट करती हूँ ऑलकर्तायों कोनके अब फ़े ए झाये कर देकूशी से कना तुमा आए केकिरकेरने किम उसे कि मुरायनी जादा त्रण कि निकालना है। इकत याजूर दा बच्चे को अप्डेक करने के लिए हम कई तरह की शेप को इसतर्माल करते हैं तो कि बच्चे क्या होता है कि जो नई सी चीज देते हैं कि टाप और का लेगे कि आप माइक्रोवेव भी कर सकते हैं तीस सेकेंड के लिए अब उसमें परल होन जाता है अब यह देखें आप तीन तरह से हमारे कापड तयारा है अब देखें तीनों को में अलग-अलगी स्टेपिंग से बरूंगे यह चांट बतारी में पहले आपको इसके लिए मेके करते यह थोड़े से इसमें प्याज पहले डालूंगे एक एक करके डालूंगे इसमें एक चीज जरूर द्यान रखिए जब यह खानी है तुरंती बनाईए क्योंकि पापर तुरंत सॉफ्ट हो जाता है फिर मजानी आएगा क्रिस्पी नैस इसकी चली जाएगी और इसमें मैं मैं थोड़े से यह चिर्वेव रखती हूं थोड़ा सा पनीर कटा हुआ मैं थोड़े से यह सेव डालूंगे थोड़े यह सेव अनार के दाने आप मैं थोड़ा सा इसमें इबुकारा से स्प्रेड करेंगे अलका सा और इसमें मैं यह चांट मसाला डालती हूं फिर मैं यह तेहीं एक तेमाटर इस्पेड कर रही टमाटर मैंने बार में इसले डाला है क्योंकि टमाटर में पानी होता है तो पापड जल जाएगा अनिय इसे गार्णिश करती हूँ इसको फोरा सामेस में पसा हुआ पनीर काला नमा खलका सा जीरा मुना वख थोड़े से फिर इसमें ग अब यह लेतियों मैं इसमें अभी में यह करूंगी देखिए हुड़ा साथ स्प्रेड करते हुए इसे करके फिर इस पे हम थोड़े सी चिर्वे आप चाने तो यह और थोड़ी सी सेव अब थोड़ी सी प्याज डालेंगे इस पर अगर प्याज पसंद तरते हैं तो डालें और इसमें थोड़ा ज्यादा मैं सेव डालेंगी एक कटा मीटा साथ फ्लेवर लेगा इसका और थोड़ी सीस में यह हरी चटनी नीबू का रस बहुत हलका साथ थोड़ा सही है में चर्वाली नंखनी थोड़े से यह और डालते जिए इसमें अचे पे गार्निशिं के अब यह तीसरी तरह की है इसके लिए मैं श्टपिल तेजार करोंगे मिक्स करके दो चम्मच चेरवे लूंगी क्योंकि छोटी-छोटी कौन है आप ज्यादा भी बना सकती है कोई नेम्मर्स के साब से ए बड़ा चम्मच है मिक्चरदार एक एसे त्याज एक चम्मच अगर पसंद तरह तो पनीर तुड़ा सा कटावा सीव और थोड़ा इसे मैं आलू देरो अब इसमें मैं थोड़ी सी ये मीठी वाली चतनी थोड़ी सी हरी चतनी और ये मीठा धाई उसके बाद ये थोड़ा सा एक पेंच काला नमक और एक पेंच बना हुआ जीरा और इस तरह से बहुत ही डिलिशेस वनेगा इसमें पीनो चतनी या मिक्स कर दिये मैंने इस तरह से मैं मैं इसमें भारूंगी पूरा फुल भर दीजे कौनती तरह अब इसके उपर में डालते हूं ये दही पहले मीठा वाला फिर इसके उपर में हरी चतनी स्प्राइड अब इसके बाद दो चारी अनार के दाने गार्नेशन थोड़ा सा दनिया और ये थोड़ा सा पनीर और इसके बाद ये थोड़ा से मैं सेव डालूंगी इसके पर चुट्की वर इसमें उपर से चान्त मसाला पुरकूंगी मैं कर्क देखे दोस्तों कि इतनी प्यारी मसाला चान क्यों तैयार हुई है मैंने आपको तीन तरीके से बताया है है एक फ्लेट पापड़ पर किस तरद से मसाला च intentar बना सकते हैं और तो रंत खाल सकते हैं और एक दूसी तरीसे से मैंने नाचु उसी श्टाइल बनता है, तिकोन काटकी तलकी और उनको भी इस तरह से एक एक पीस उठाईए और खाईए, बहुत ही अच्छा लगता है, लेकिन ये जटपड बनाईए और जटपड खाईए, क्योंकि थोड़ी तेर बाद ही ये विद सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगली डेश के संग में फिर हाजिर होंगी, तब तक के लिए धन्यवार।